हेलो फेंड्स मैं हुभारोथ आपका दोस्त और आपको इसनल पर बहुत-बहुत सागत हैं तो दोस्तों इस वीडियो में आपको देखा हूंगा कि कैसे आप किसी भी रियल्मी मोबाइल में पॉप आप टेक्स्ट मैसेज नोटिपिकेसन को आप अन करा सकते हो ठीक है मदलब आपके पास ज़ने नोटिपिकसन में में आपके पास टेक्स मैसेज आएगा वह पॉपफ होगा. आपके मोबाइल में डियल मी मोबाइल में ठीक है ? तो चलिए दोस्तो इस्टियो को स्टार्ट करते हैं और आपको ले och चलते मोबाइल के स्क्रीन पर तो दोस्तो पहले Settings खोल ले नहीं होगा तो चलिए पहले Settings ुब ले तो लेने के बाद नीचे की तरह बाईए और देखिए system apps की एक option यह पर करिए click फिर यह जो third option जो मिलेगा messages का यह पर messages में करिए click ठीट है? तो message पर click कर देने के बाद देखिए दोस्तो notification management का एक option यह पर करिए click फिर देखिए यह जो allow notifications है यह अगर off है तो इसे on कर दीजिए on कर लेने के बाद फिर वापस आईए और देखिए display received messages in pop-up window इसे भी on कर ना का तो चलिए on कर देता हूँ और receive instant SMS messages यह off होता है तो इसे भी on कर दीजिए ठीक है तो चलिए वापस आजाए और आपको देखा देता हूँ देखिए यह काम कैसे करता है यह जो मेरा मेरा ही number है यह पर मैं एक message send कर देता हूँ send करके आपको देखाता हूँ क्या इसे काम होता है जैसे hello hi लिख देता हूँ और यह पर send मैंने कर दिया ठीक है तो मैं वापस आ जाता हूँ और देखिए यह जो messages है दोस्तों जो message मैंने send किया यह आ जाएगा और मेरा mobile में pop-up होगा यह simple message जैसे आ नहीं है pop-up होगा skin के अ हो अभी आज आएगा जो message है और देखिए दोस्तों जो मेरा pop-up message है यह आ चुका है यह पर hello hi जो मैंने लिखा ता आ चुका है इसे ही आप अपना mobile में on करा सकते हो pop-up message का जो notification है बहुत ही आसा नहीं थे तो दोस्तों आसा करता हूँ यह वीडियो आपको आच्छी लगे लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो में इतना है मिलता है अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहिए खूस रहिए जय हींद बंदे मातरम